मित्रो इस त्रिशूल पर पहले सिन्वर पेंट किया था वो उदर से दिखता नहीं था सुरह बगवान जी की रोशनी में फिर बगवा किया फिर ये थोड़ा सा कंदा हो या लोग बहुत सारे धागे और ये बांद देते हैं और चुन रही है और आज फिर इस पर बगवा कि करिया जा रहा है जो बाबा की करपा से मुझे न छोटी छोटी चीज़ों में रही आननद प्राप्त होता है यह याशी बाबा की करपा है दिवाली से पहले ये संदरकारिया हो गया और जल्दी ही शिकर ही यह कारिया एसा ही कारिया होगा च्याटी है案 म harmful के उपर पिंट प जया मेरे महादेव, मैं इसी छोट थोट सेवाइज चालोगती हम श्यम्भव कल आशपती महादेव si rria राता जी ये नन्दी भगवान-च। देख़ केमीत्रो सुंदर हो गया है बहुत-चंदर रहिए वाँ जैहो और हाँ ये देखिए ये इस पे भी कर लिया है मैंने महादेव शम्बो तेव अरहोर गंगे मियाजी अरहोर महादेव शम्बो के लाश पती जैहो गंगे मियाजी हार होर महादेव शम्बो पत्तों को जलाया जारहा सफाई अब यहाँ चल रहा है मित्रो देखिए पत्ते बहुत होते हैं इस सब पत्ते हैं उनको जलाया जा रहा है शम्भाव और यह प्राकर्तिक खुश्मु जो होती है यह थोड़ी कभी-कभी अच्छी लगती है जै गंगे मैं यह महादेव जै हो गंगेश्वर महादेव जै हो कि इस दिरिश्चे कुछ अलग दिखाई दिया अच्छा लगा इसलिए वीडियो बना ली महादेव शम्भू कि लाश्पती जी जै गंगे मिया जै बला जी महराज जै यशरी सिताराम जी मित्रो देखिया महाराज जी ने यह तो हमने क्या के महाराज जी ने क्या क्षेग कहते हैं वाइट शमेंट लगाई धी दिवारों पे पीला कर दिया है और अच्छा बाहर के दिवारों और अब इस पे उपर से हो जाएगा लाल भार बार और लाल में अंदर हो गया पीला बैक्ग्राउंड और क्या कहते हैं के सरी है हमारे माराजी बाबा जी बाला जी तो अलग चमक आ जाएगी और यह समान आ गया है ऑर शंचतने का उसको पड़ता है उतने का जी आम पर कोई कमाई नहीं है ऐब शंच और सथा रुकान उन्रकीजार की ब्रश सब्सक्रावारा बाई बेनों की और से दूद आ गया और वो कल का पेंट बचा हुआ है भगवा जो मैंने वात्रिशूल पर किया था तो वह ले आए उस्ते क्या करेंगे हम बॉर्डर बना देंगे दर्वाजे पे तो वह अलग लुक आएगी और डॉक्ट साब भी हमारे साथ आए हैं आज ये भी आनन्द ले रहें इस थान का प अबनी का स्ताओं वाह जै हो दूना माराज जी अगा अगा सभी देवी देरता हूं कि जै हो मत्ता राणी जी कि जै हो जै दूना माराज तेके मित्रों पहले वाइट सिमेंट हुआ फिर पीला कुछ डिस्टेंपर किया माराजी ने पता नहीं क्या किया है सुंदर चमक आ रही है और लाल हो जाएगा उसके बाद और चमक आएगी और ये कलश मंदर के चोटी पर स्थापित होगा जै नंदी भगवान जी जै मेर शंकर महादेव शिवशेव शंभाव कलाश पती वह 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 जै हो जै हो जै हो शिवशेव शंभाव कलाश पती जै नागदेव महादेव देखो मित्रो पेंट कोल दिया है माराज जी ने और ये रंग रूप बगल जाएगा मंदिर का और ये सेवा हां मैं बता रहा था किन की और से हो रही है पेंट की ये बात तो मैंने बता ही नहीं अभी तक अभी बता जेता हूं जै बालाजी माराज महादेव कि अने बदाना रहा है उसकी सेवा किन भाईों ने बेजी मैं वो आपको बताना चाहता हूं वी अनेक भाई बैण मुझ से भेट करने आते हैं मिलने आते हैं तो जो आयू में बड़े होते हैं वो प्रेम से मुझे कुछ देना चाहते हैं मैं लेता नहीं हूँ कुछ भाई बैंड डाट करके मुझे पैसा दे देते हैं कि हम तेरे से बड़े हैं, बड़े भाई हैं, बड़ा भाई का अधिकार बनता छोटे को देना तो उनका प्रेम देखते हुए फिर मैं वो ले लेता हूँ और फिर अपने पास नहीं रखता हूँ, मैं वो पैसा कहीं सेवा में लगा देता हूँ ऐसे ही एक भाई आई थे, वो 500 बे मुझे दे कर गए थे और एक बार क्या हुआ था कि एक भाई के साथ मैं गाड़ी में बैठ करके गाजियाबाद तक गया था उनकी गाड़ी में, मैंने उनको बोला रास्ते में कि एटीम पर रोक देना तो उन्होंने जानभूज कर नहीं रोकी, क्योंकि उनको पता था कि उतरते वे वो इच्चुक थे सेवा करने के मेरी परन्तु मैं तो सेवा लेता नहीं फिर क्या हुआ जब मैं उत्रा वहाँ पर मेरे दोनों आत्मे सवान था एक में गंगाजल एक में बैग उन्होंने दो मैंने 500 रुपर मांगे कि आगे के खर्चे के लिए 500 रुपर दो उधार तो उन्होंने 2000 मेरी जेब में डाल दिये अब वो 2000 मेरे मन पर बोज बनावा था बहुत पहले से और 500 भाई के तो डाही जार हो गए तो डाही जार जो मैंने देने थे उन भाईयों के हैं ये उनी से ये सेवा हो रही है उस डाही जार से यानि कि ये सेवा मेरी और से नहीं अन भाईयों की और से औरी है, जिनके बड़ 2000 है और वो 500 हैं, जय बालाजी महाराज, जय श्री सिताराम, जय गंगा मियाजी, हरहूर महादेव, शेव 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 शम्भो कलाजपती, महादेव, जय हो महाराज्य की, जय बालाजी महानुच। लो जी आरंब कर दिया है और लग जाते हैं सेवा में जै श्री सीता राम जी महादीव महादीव जै बाला जी महाराज मित्रों डॉक्टर साब भी कह रहे थे कि मुझे भी सेवा का उसर दो तो मैंने कर लो प्रभू आप भी खजाना लूटो तो वह भी देखिए लूट रहे हैं खजाना बाबा की सेवा का हर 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 महादीव शंबव तेरी जै हुआ अलगी रूप आगया है प्रभू थोड़ा दूर से देखता हूं जाकर के नई सही में दोड़ रंगी अच्छे लग रहे हैं उपर लाल नीचे पिला लेकिन पूरा लाल ही कर देते हैं बाला जी मंदिर है जै हो जै गंग्य महिया आर आर हर हर गंग्य महिया जी देखना परभू अलग नीचे दिवार अच्छे लग रही है दूर दूर से आगा देख दूर से अर शंदर लग रही है पर वो एक बार नीचे साइड में मत करना यह रप्या कर ना जै हो जै हो प्रभू वाह सूंदर शंदर सुनदर जह हो डोकर साभ कि जह हो मरे महाराज जी कि जह हो भाल डोकर शाभ साब पाइनल टास्ज डे रहें बस और उनका बत कहना réalité जीवन में पहली बार आज वह पेंट रहे हैं ब्रश पकड़ा है सेवा पहली जगे बासे कार गतल सब्सक्राव करें महाराय। मित्रों देखिए, सूखने के बाद रंग और गाड़ा हो गया है और अभी एक कोट और लगेगा और अंदर हमने जानबुज के यह रंग नहीं किया ता कि वह दिखाई नहीं देंगे फिर बाबा तो अब अलग अंदर के लुका रही है महादेव, जै श्री सिताराम, महादेव, मित्रों मेरे मुझे निकल गया है, पेंट शतरा सो का आया है, मुझे याद नहीं था, मैंने अभी चेक किया, तेरा सो का पेंट और डेड़ सो की ब्रश, साढ़े चोदा सो, और बाकी जो दूद और वो आया, वो अलग है, महादेव मित्रों दूसरा कोट भी हो गया है, अभी गीला है, और सूखने के बाद ज्यादा चमक और आती है, सुन्दर, जै श्री सिताराम, जै बालाजी महराज, सूखने के बाद थोड़ी देर बैठके फिर वीडियो बनाके फिर निकलूँगा घर की और, डॉक्टर साब को भी ज वर्च गेश, जो की वो रखा हुआ तयार महदी, जै गंगामिया, जै मेरे महदी, लो जी, महाराजी ने बाबा को भी लाल कर दिया, अभी एक कोटु है, और एक प्रैमेर काम हो गड़े बर गए, गड़े बरने के बाद चिकने हो जाएंगे, चिकने होने के बाद इन पर महराजी को कलाकारी कर देंगे, रंग भी काला हो सकता बाद में, और फिर उस पर पेंट से तिलक बनाएंगे ना, त्रिपुंडर, वो भी सुन्दर लगेगा, जै हो मेरे बापबा, महराजी का और डॉक्टर साब का एक विचार बना है, कि शिवलिंग को लाल ही रखा जाएगा, और मेरे मन से नाम भी अचानक से निकल गया, लाल गंगेश और महादेव, लाल गंगेश और महादेव, काले शिवलिंग तो आपने हर जगए देखे हैं, सफेद भी देखे होंगे, लाल शिवलिंग, और इनको हम लाल ही रखेंगे, और जब पीला तिलक लगेगा, या सफेद तिलक लगेगा, तो और सुन्दर लगें लाल गंगेशवर महादेव जी जै मेरी गंगे मैया जी की जै हो जै जै मेरी गंगे मैया हर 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 गंगे मैया जी डेंजर जोन है यहाँ पर तैरना मना है तैरिये गामत यहाँ पर कहीं आप बाद में कहें बताएं नहीं आज मैं लाल टीशिट जानबूज करके पहन के आया हूँ मुझे पतादाल पेंट करना है लाल पेंट की छीटे यदी गिर भी गई तो वो दिखाई नहीं देगी टीशिट गंदी नहीं होगी कल पीली टीशिट मैंने पेंट रखे थी और त्रिशूल पर भगवारंग किया था तो उसकी दो-चार छीटे गिर गई हलाकि वो छीटे देखकर याद आएगा कि ये भूंदे बाबा की सिवा में लगी थी तो बाबा की कृपा है और होर महादेव चलिए आप हम कुटिया की ओर निकलते हैं आशा करता हूं आनंद आपको भी प्राप्त हुआ होगा जय मेरे बड़ाई शंकर महादेव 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 महाद जी रख्ट साब चले क्या चलो फिर कुटिया की ओर चलते हैं थोड़ा आराम भी करते हैं सुबह उठता हूं मैं 3 3 3.4 के बीच में तो थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा को नीद आराम चाहिए होता थोड़ा सा तो चल के थोड़ा आराम करता हूं कल थोड़ा है और माकी क्रपा है कि ऐसे ब unpack ब्रहु रत में उठाते हैं और गंगाजी के चणों में फिलिओं का क् कलाँ, कलाँ!